अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema. I welcome back with another video of capital smart city. आज के इस वीडियो में capital smart city पूरे डिस्ट्रिक्ट के हवाले से एक्सप्लेन करूंगा और उस डिस्ट्रिक्ट का नाम है overseas prime वन। इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करूंगा हर सेक्टर को। इसमें कुछ स्पेसिफिकली किसी एक सेक्टर की वीडियो नहीं है, इसमें तमाम सेक्टर्स जितने ए से लेके आपके जे के एल एम जितने सेक्टर्स आते हैं, तमाम सेक्टर्स का पार्शियल पार्ट दो दो तीन तीन मिनट की वीडियो शामिल है। ये तकरीबन बीस से इक्कीस मिनट की वीडियो है। इसमें आपको डिटेल से आइडिया मिल जाएगा जिस भी ब्लॉक में आपकी इन्वेस्टमेंट है, जिस भी सेक्टर में आपकी इन्वेस्टमेंट है, तो आपको उसका पूरा फॉलोअप मिल जाएगा कि सिक्सटीन July ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री को आपकी इन्वेस्टमेंट जो है वो कहाँ स्टैंड करती है। राइट now जो मैंने पॉइंट से स्टार्ट किया है, ये मैंने स्टार्ट किया सेक्टर एफ से और सेक्टर एफ की स्ट्रीट वन पे। स्ट्रीट वन की अच्छी बात यह है कि ये जो स्मार्ट सिटी के अंदर सबसे बड़ी कैटेगरी के प्लॉट्स हैं, यानी दो कनाल और चार कनाल, यानी हज़ार गज़ और दो हज़ार गज़ के जो प्लॉट्स हैं वो इस स्ट्रीट पे आते हैं। इसके अलावा कोई और ऐसी स्ट्रीट नहीं है जहाँ पे चार कनाल के प्लॉट्स हों। टोटल स्मार्ट सिटी में प्राइम वन में ओवरसीज सेक्टर एफ में ट्वेंटी प्लॉट्स जो हैं वो आपके दो कनाल के हैं और नाइन प्लॉट्स आपके फोर कनाल के हैं। तो ये जो प्रॉपर्टीज़ हैं सेक्टर एफ में, ये तमाम के तमाम जो हैं डेवलप्ड हैं और पोजेशनेबल हैं। इनमें कोई लिटिगेशन नहीं है, कोई प्लॉट नॉन डेवलप्ड नहीं है, तमाम के तमाम प्लॉट जो हैं वो बिल्कुल क्लियर्ड हैं। अब ये जो आप फुटेज देख रहे हैं जहाँ से कच्चा रोड शुरू होता है, ये बेसिकली प्लॉट नाइनटीन ट्वेंटी है। ये रोड के राइट साइड पे दो प्लॉट्स हैं और उससे पीछे जो आपको ब्रिज नज़र आ रहा है ये बेसिकली एक्सेस वन रोड का ब्रिज है जो कनेक्टिविटी प्रोवाइड करता है overseas prime वन को विद ओवरसीज़ ईस्ट और गोल्फ कोर्स के साथ जो कनेक्टिविटी है। ओवरसीज़ ईस्ट से भी एक रास्ता है गोल्फ कोर्स के लिए और overseas prime वन से भी एक रास्ता है। बेसिकली वो रास्ता इन दोनों के सेंटर में है। जैसे ही आप ब्रिज को क्रॉस करते हैं साथ ही आपके लेफ्ट साइड पे गोल्फ कोर्स का एंट्रेंस पॉइंट शुरू हो जाता है। अभी जो स्क्रीन पर फोटो देख रहे हैं पूरा सेक्टर एफ होगा। इनिशियली मैं सेक्टर एफ से स्टार्ट करूंगा, फिर उसके बाद सेक्टर एच, सेक्टर एच के बाद सेक्टर जे के एल, उसके बाद फिर सेक्टर जी, फिर ई, फिर आ जाते हैं ए और बी वाली, ए बी और सी वाली साइड पे जो सारे सेक्टर्स हैं। तो आप उस लिहाज से लेट सपोज कि आपका सेक्टर सी में प्लॉट है तो ट्राई करेंगे वीडियो को स्किप कर लें और आगे जाके जहाँ पे सेक्टर सी की वीडियो स्टार्ट होती है सिर्फ वहाँ से वीडियो फुटेज देख लेंगे। लेंथ ही ट्वेंटी मिनट्स प्लस की वीडियो है और इसमें मैं कोई गूगल अर्थ का पार्ट शामिल नहीं कर रहा, सिर्फ और सिर्फ साइट की वीडियोज़ हैं अपडेटेड, ताकि मेंबर्स को क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल सके कि जो इनकी इन्वेस्टमेंट थी, जिनका payment plan अभी चल रहा है। याद रहे कि overseas prime वन में किसी एक इंडिविजुअल का भी payment plan मुकम्मल नहीं हुआ। सोसाइटी की तरफ से इनको possession forty परसेंट पेमेंट भी हैंड ओवर कर दिया गया था। अभी तक प्राइम वन में टोटल सात प्लॉट्स ऐसे हैं जिस पे मेंबर्स ने खुद कंस्ट्रक्शन स्टार्ट की है। बाकी जो प्लॉट्स हैं अराउंड कह लेंगे फोर्टी एट प्लॉट्स ऐसे हैं जिस पे कनाल के घर बना के सोसाइटी लेटर स्टेज पे सेल करेगी। तो ये ओवरऑल overseas prime वन का समराइज फॉर्म थी। अब मैं स्टार्ट करता हूँ कि ब्लॉक की ओवरऑल डिटेल से। राइट now जो फुटेज आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये जो डिवाइडर रोड आपको नजर आ रहा है ये रोड फोर है और ये डिवाइड करता है बेसिकली सेक्टर एच को और सेक्टर एफ को। सेक्टर एच और सेक्टर एफ दोनों जो है वो पूरे वन कनाल के प्लॉट्स हैं, माँ सिवाय सेक्टर एफ के, जिसकी मैंने पहली स्ट्रीट स्टार्ट में बता दी थी कि वहाँ पे दो कनाल और चार कनाल के प्लॉट्स हैं, जिस पे आपको सीईओ का जो ऑफिस है वो भी बना हुआ नजर आ रहा है। वो चार कनाल के प्लॉट पे फार्म हाउस पे बना हुआ है, चार कनाल के यानी दो हज़ार गज के प्लॉट पे कंस्ट्रक्शन हुई है। जहाँ पे लेफ्ट साइड पे आपको चार मरला कमर्शियल की डिमार्केशन नजर आ रही है और राइट साइड पे एक कनाल की डिमार्केशन।
एक कनाल वाले जो प्लॉट्स हैं ये plot number one to plot number six या सेवन कर लें, ये प्लॉट्स हैं। और बाकी लेफ्ट साइड पे जो कमर्शियल प्लॉट्स हैं, अब जो सेक्टर एच के दरमियान से एक रोड गुजरता है और रोड जाके कनेक्टिविटी प्रोवाइड करता है विद ओवरसीज़ ईस्ट। ये जो रोड है इस पे जो कमर्शियल प्लॉट है आठ आठ मरला के, ये उन कमर्शियल प्लॉट्स के भी आप फुटेज देख रहे हैं राइट now अपनी स्क्रीन पे। अब इन कमर्शियल प्लॉट्स की अच्छी बात ये है कि ये कमर्शियल प्लॉट भी सोसाइटी की तरफ से जो ऑफर किए गए थे वो किए गए थे आपको तीन साल के payment plan पे और साढ़े तीन साल के सॉरी, और इनका possession जो है वो सोसाइटी ने फोर्टी परसेंट पे हैंड ओवर कर दिया था। तो ये एक अच्छी बात है स्मार्ट सिटी की कि इनके आम तौर पे माँ सिवाय executive block के जितने भी सेक्टर्स हैं वहाँ पे possession जो है वो मोस्टली बिफोर हैंड ही ऑफर किया गया है, एज सच possession किसी का लेट नहीं हुआ। अगर ये जो रोड की हम विड्थ की बात करें, जिस रोड के फुटेज देख रहे हैं, इस रोड की विड्थ है वन एटी फीट, जो बेसिकली डिवाइड करती है एक्सेस वन रोड को कनेक्ट करती है विद एक्सेस ओवरसीज ईस्ट इस रोड की। और लेफ्ट साइड पे जितने प्लॉट्स आपको नजर हैं वो वन कनाल के प्लॉट्स हैं। और अगर मैं लेन स्पेसिफाई कर सकूं तो लेन वन बनती है आपकी, लेन टू बनती है और स्ट्रीट वन और स्ट्रीट टू बनती है, जहाँ पे स्ट्रीट वन पे आपका पार्क भी आता है। ये जो बड़ा सा बॉक्स आपको कमर्शियल की बैक साइड पर नजर आ रहा है, जहाँ पे आपको थोड़ी सी ग्रीनरी है, ग्रीनरी के ऑपोजिट ये पार्क का प्लॉट है और इससे पीछे सारे के सारे वन कनाल के प्लॉट्स हैं। अभी राइट now भी कोई इंडिविजुअल यहाँ पे अपने प्लॉट पे कंस्ट्रक्शन करना चाहे तो सोसाइटी की तरफ से पूरी इजाज़त है किसी इंडिविजुअल को, माँ सिवाय सेक्टर जे के एल को, क्योंकि वहाँ के जो प्लॉट्स हैं वो लिटिगेटेड हैं, वो डेवलप नहीं है। बाकी हर मेंबर को इजाज़त है कि वो अपने प्लॉट पे कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। ये इस वक्त आज की डेट ट्वेंटी आपके लिए सिक्सटीन July ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री की मैं बात कर रहा हूँ। अभी अगर हम रिमेनिंग बात करें आगे पार्ट्स की कि बाकी जो प्लॉट्स हैं, अब मैं जैसे ही इसको थोड़ा सा वाइडर एंगल में दिखाता हूँ आपको, मैं यहाँ से executive block तक जाता हूँ और पूरा जो एक्सेस वन रोड है, जो बेसिकली ये रोड आपको नजर आ रहा है राइट साइड पे एक सौ अस्सी फुट का, इसकी कनेक्टिविटी की अच्छी बात यह है कि chakri road से लेके 5.9 किलोमीटर का सफ़र तय करके डायरेक्ट इंटरचेंज तक ये रोड कनेक्ट करता है। बीच में 400 फुट रोड भी आता है और बीच में फिर ब्रिजेस भी आते हैं, बीच में डिफरेंट चीज़ें आती हैं, लेकिन ये रोड जो है आज की डेट में फिजिकली फॉर्म में प्रॉपर कारपेटेड फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। अब ये जो एक्सेस वन रोड है इसके राइट साइड पर जो ब्लॉक नजर आ रहा है के ब्लॉक, के ब्लॉक की जो शुरू की स्ट्रीट्स हैं, अगर मैं स्ट्रीट स्पेसिफिकली मेंशन कर पाऊँ कि स्पेसिफिक कर पाऊँ कि के ब्लॉक के कौन से स्ट्रीट्स, तो के ब्लॉक के स्ट्रीट नंबर फोर और स्ट्रीट नंबर थ्री, और स्ट्रीट नंबर फोर पर जिन मेंबर्स के plot number plot number one to plot number twenty three है उनके प्लॉट की लैंड ब्राउन हो चुकी है। अब ट्वेंटी फोर से लेकर थर्टी फाइव तक जो प्लॉट है उनकी लैंड की ब्राउनिंग अभी रहती है। सेक्टर के में भी दो कनाल के प्लॉट्स हैं और सेक्टर के में ज़ाहिर सी बात है राइट साइड पर ब्राउनिंग वाला पार्ट जो है, अब सेक्टर के की सिर्फ एक स्ट्रीट डेवलप नहीं है, ब्राउन नहीं हुई, स्ट्रीट थ्री भी हुई है, स्ट्रीट टू भी हुई है, स्ट्रीट वन भी हुई है। अब ये ब्राउन हुई है सेक्टर के में सिर्फ। अब जो दो कनाल की स्ट्रीट है सेक्टर के में, वहाँ तक जो डेवलप हो चुका है, उससे पीछे जो सेक्टर एल आता है वो पूरे का पूरा जो अभी ग्रीन है उसमें ऐसा कोई डेवलपमेंट आज की डेट में एग्जिस्ट नहीं करती। जब फ्यूचर में सोसाइटी वहाँ पे डेवलपमेंट करेगी तो इंशाअल्लाह ताला मैं ट्राई करूँगा कि मैं दोबारा डिटेल्स इस पर वीडियो बना दूँ कि आज की डेट में इसकी क्या स्टेटस है। ये सिक्सटीन July का स्टेटस है और सिक्सटीन July के स्टेटस के मुताबिक अभी जो फिजिकली आप विटनेस कर रहे हैं ये सारी चीज़ें वो हैं जो ऑन ग्राउंड एग्जिस्ट करती हैं। ये जो ब्रिज आप देख रहे हैं ये चार सौ साठ फुट लंबा ब्रिज है और एक सौ चालीस फुट वाइड है।
इस ब्रिज की कंप्लीशन जो है सोसाइटी ने I think last year के एंड पे, सितंबर का महीना था जब स्टार्ट किया था, तो ये ब्रिज भी ऑपरेशनल है। अब इस ब्रिज को जैसे ही क्रॉस करते हैं, अच्छा एक इंपॉर्टेंट बात कि अगर आप चक्री वाले गेट से एंटर होते हैं जहाँ पे overseas prime sector जी आता है, लेफ्ट साइड पे, राइट साइड पे सेक्टर जी आता है आपका, वहाँ से आते हैं तो एक रोड एक सौ अस्सी फुट का डिवाइड होता है जाके जो एक ब्रिज से कनेक्ट करता है और ब्रिज को ओवरसीज़ ईस्ट से मिलाता है। और दूसरा जो रोड है जो सीधा आता है वो रोड आपको executive block B, lake view commercial, golf course और आगे चार सौ फुट रोड की तरफ लेके आता है। अभी जो फुटेज आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, ये सारे का सारा executive block है। और executive block में स्पेसिफिकली अगर बात करूँ तो यहाँ पे पाँच मरला के तकरीबन एक सौ अस्सी विलाज हैं जिनका ग्रे स्ट्रक्चर ऑलमोस्ट कंप्लीट है। कुछ का ग्रे स्ट्रक्चर कंप्लीट है, कुछ का ब्राउन स्ट्रक्चर कंप्लीट है। ब्राउन स्ट्रक्चर से मुराद ये है कि जिनकी चुनाई तक का काम मुकम्मल हो गया है और उन पर प्लस्तर, पेंट, इंटीरियर और फिनिशिंग का काम रहता है। और जो ग्रे स्ट्रक्चर है उससे मुराद ये है कि वहाँ पे आपका सिर्फ टाइल्स की इंस्टॉलेशन और जो इलेक्ट्रिकल की चीज़ें हैं, जो मैंने रिसेंटली एक वीडियो पोस्ट भी की थी विलास की, तो उसमें आपने विटनेस कर विटनेस कर लिया होगा कि जो executive block के विलास हैं उनका स्टेटस आज की डेट में कहाँ स्टैंड करता है। Executive block की जो मस्जिद है वो भी अपनी फाइनल स्टेजेस पे है। इसके अलावा ओवरसीज़ ईस्ट ब्लॉक में तीन मस्जिदें, दो मस्जिदें तकरीबन मुकम्मल हो चुकी हैं और तीसरी जो जामिया मस्जिद है उस पर भी काफ़ी हद तक बड़ी तेज़ी से काम जारी है। अब मैं दोबारा वापस जाता हूँ और इसमें यहाँ से जे के चक्री गेट तक जाऊँगा और चक्री गेट से फिर मैं गेट वन से गेट थ्री तक जाऊँगा और फिर वहाँ से आपको पूरा 360 डिग्री में आपको समझ आ जाएगा कि overseas prime वन में ओवरऑल जो डेवलपमेंट है वो कहाँ स्टैंड करती है। राइट now left side में मेरा सेक्टर एच है, सेक्टर एच के राइट साइड पर सेक्टर जे है। सेक्टर जे और सेक्टर एच में सेक्टर जे का थोड़ा सा पार्ट लिटिगेटेड ज़रूर है, लेकिन सेक्टर एच का कोई पार्ट भी लिटिगेटेड नहीं है। I think आज सुबह की बात है या कल की बात है, किसी मेंबर ने कमेंट्स में पूछा भी था कि सेक्टर एच में कोई लिटिगेशन मौजूद है, तो मेरा नहीं ख्याल कि सेक्टर एच में कोई भी लिटिगेशन मौजूद है, क्योंकि सेक्टर एच की जो नीचे वाली स्ट्रीट्स हैं वहाँ पर थोड़ी सी भी कटिंग का काम रहता है। स्पेसिफिकली लेन फाइव, लेन एट की अगर बात कर लें और लेन एट पर plot number one to plot number eight, ये जो है लिटिगेटेड फील होते हैं, ब्राउनिंग इनकी हुई हुई है, लेकिन वो है कि इस तरह प्रॉपर लेवलिंग नहीं हुई हुई है। तो ये लेटेस्ट स्टेज में जब लेवलिंग होगी तो मैं इंशाल्लाह उस हवाले से भी अपडेट कर दूंगा। अब ये जो पॉइंट आता है बीच में, ये यू टर्न पॉइंट है और अगर आप गूगल अर्थ पे देखते हैं या स्मार्ट सिटी के अपने मैप पे देखते हैं तो प्रॉपरली यहाँ पे आपको यू टर्न जो सोसाइटी ने दिखाया हुआ है। बीच में ग्रीन ग्रीन जो आपको पार्ट नज़र आ रहा है जहाँ पे भी एग्जैक्ट मार्क्ड है एक्सेस वन रोड 180 फीट, इस पॉइंट को सारा ग्रीनरी के लिए रखा गया हुआ है और इससे आगे यू टर्न है और एक रोड जो है लेफ्ट जाता है। अगर आप इंटरचेंज से आ रहे हैं और आप ओवरसीज़ ईस्ट में जाना चाहते हैं, यानी कि executive block को क्रॉस करते हैं, ब्रिज को क्रॉस करते हैं, तो आपके लेफ्ट साइड पर जो रास्ता है आपको ओवरसीज़ ईस्ट में लेके जाता है। और यही रास्ता सीधा अगर जाएं तो आपको लेके जाता है chakri road पे, और chakri road पे जो गेट बना हुआ है जिसका नाम है एक्सेस वन गेट, गेट से मुराद है कि जो रोड बना हुआ है जहाँ पे गेट अभी स्टार्ट हुआ है उस पॉइंट पे कनेक्ट करता है। अभी आप लेफ्ट साइड पे सेक्टर जी देख रहे हैं 180 फीट रोड, और अभी ये जो पार्शल बीच में रोड डिवाइड हो रहा है जहाँ पे ग्रीनरी है, इसके राइट साइड पे सारे दस मरला के प्लॉट हैं माँ सिवाय पहली दो स्ट्रीट्स के, और लेफ्ट साइड पे सारे जो हैं वो वन कनाल के प्लॉट्स हैं। ये एच ब्लॉक और मैं जी ब्लॉक की बात कर रहा हूँ। राइट साइड पे सेक्टर एम है, सेक्टर एम की अगर बात करें, सेक्टर एम में सिर्फ और सिर्फ चार मरला और आठ मरला कमर्शियल का मरकज़ है।
जो कि पूरे का पूरा नॉन डेवलप है। अगर वहाँ पे आपका प्लॉट है तो डेफिनेटली आपका प्लॉट जो अभी नॉन डेवलप्ड है उसमें डेवलप possession नहीं अवेलेबल, सोसाइटी ने उसका अनाउंस भी नहीं किया और उसका possession अवेलेबल भी नहीं है। पीछे बैक साइड पे जो आपको है ना जी ब्लॉक के बिल्कुल एग्जैक्ट बैक पे जहाँ पे आपको डबल लेन रोड ये जो आपको नज़र आ रहा है, ये एक्सेस वन रोड से सीधा चक्री जो गेट नंबर थ्री है उससे कनेक्ट करता है। Sector G, sector H, sector F, sector E, sector C, sector D, sector B को क्रॉस करते हुए ये जाके गेट वन से मिलता है, गेट थ्री से मिलता है सॉरी। अब सेक्टर ई की अगर बात करें तो सेक्टर ई में किसी भी जगह पे स्ट्रीट्स की अलाइनमेंट नहीं हुई, सिर्फ तीन या चार पार्ट ऐसे हैं जहाँ पे स्ट्रीट का कच्चा जो मॉडल है वो नज़र आता है, यानी कि वहाँ से अगर आप ट्रैक्टर से भी लेवलिंग करें तो फील होता है कि यहाँ पे रोड है। ये जो सेक्टर में ई की बात करूँ, ई फॉर एको या ई फॉर एलिफेंट। अब इस सेक्टर के अलावा सेक्टर जितना जी है आपके सामने है फिजिकली कि सेक्टर जी की कोई स्ट्रीट, कोई एक प्लॉट भी ऐसा नहीं है जो सोसाइटी की तरफ से डेवलप्ड और पोजेशनेबल ना हो। इनफैक्ट जितने प्लॉट्स हैं, जितनी स्ट्रीट्स हैं, तमाम के तमाम स्ट्रीट्स डेवलप्ड हैं और पोजेशनेबल हैं। अब हम chakri road से जाते हैं towards gate number one. Gate number one ये है, यानी एक्सेस रोड वन ये है। इसका जो एंट्रेंस गेट है एक सौ अस्सी फुट वाइड है जो आगे जाकर कनेक्ट करता है। और इससे अगर आप chakri road राइट साइड पे आपकी, लेफ्ट साइड पे आपका सेक्टर जी है, इस रोड के साथ साथ आप आगे जाएं तो आप सेक्टर जो गेट नंबर थ्री है उससे जाके मिलते हैं। अभी मैंने आपको जो अब तक के पार्ट में वीडियो में आपको दिखाया सेक्टर्स, उसमें आपका सेक्टर एफ आ गया, सेक्टर एच आ गया, सेक्टर जी आ गया, सेक्टर जे आ गया, सेक्टर एम आ गया और सेक्टर एल आ गया पीछे बैक साइड पे। एम और एल मुकम्मल नॉन डेवलप्ड हैं। अब आ गया आपके सामने सेक्टर डी और सेक्टर ई। सेक्टर डी की अगर बात करें तो सेक्टर डी का कोई एक प्लॉट, कोई एक स्ट्रीट भी ऐसी नहीं है कि जहाँ पे रोड की कारपेटिंग, रोड की प्रॉपरली जो horticulture, underground sewerage, underground electricity, underground जितने काम होने वाले हैं तमाम काम मुकम्मल हैं। प्लस इन दोनों ब्लॉक्स का जो म्यूचुअल वाटर टैंक है वो भी अपने फाइनल स्टेज में है। और रोड देखें आपको पर रोड जो है वो फिजिकली आपको forty feet road sector D का each and every road is carpeted. अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट बात, लेफ्ट साइड जो सेक्टर ई है इसका possession अवेलेबल है सोसाइटी की तरफ से, मेंबर्स पे ये एप्लीकेबल है कि possession ले घर बना सकते हैं। अगर आप possession अप्लाई करते हैं तो मे बी थ्री वीक्स और फोर वीक्स के अंदर आपकी वाली जो स्ट्रीट होगी स्पेसिफिकली उसको सोसाइटी जो है वो बिल्कुल डेवलप और पोजेशनेबल करके आपको हैंड ओवर कर देगी। अब राइट now जो फुटेज है सारी की सारी सेक्टर डी की है। और सेक्टर डी की फुटेज की अगर मैं बात करूँ, अगर मैं एंड वाली स्ट्रीट से स्टार्ट करूँ नीचे से जहाँ से स्ट्रीट से स्टार्ट होती हैं, तो सबसे पहले आपके पास आता है street one, street two, street three, street four. अभी जहाँ पे सेवन मरला का आपको डिमार्केशन नज़र आ रही है, ये स्ट्रीट सिक्स है। अब street five, street six, street seven, street eight, street nine और उससे आगे फिर मेन रोड आ जाता है। और राइट साइड पे जो पार्ट आपको chakri road और पहली स्ट्रीट, पहली लेन के दरमियान नज़र आ रहा है, लेन नंबर टू और chakri road के दरमियान में ये वाला पार्ट सारा कमर्शियल है। chakri road को वाइड करके सोसाइटी यहाँ पे पूरे हाई राइज कमर्शियल दो कनाल, चार कनाल, छः कनाल, आठ कनाल कमर्शियल लेटेस्ट स्टेज पे लॉन्च करेगी। इसके सामने बिल्कुल डी के सामने सेक्टर सी है। सेक्टर सी की भी रोड की कारपेटिंग सिर्फ नहीं हुई, एसफाल्ट नहीं हुआ, बाकी मेरा काम है सारा, मेरा ख्याल सारा काम मुकम्मल है, क्योंकि यहाँ पे बड़े लिमिटेड से प्लॉट हैं सेक्टर सी में और सारे के सारे प्लॉट जो हैं वो बारह मरला के हैं, चालीस बाई अठासठ के प्लॉट हैं, तकरीबन तीन सौ गज़ के। ये प्लॉट के जो एक्चुअल मुझे इस दिन भी किसी ने कहा था कि सेक्टर सी भी डेवलप नहीं है। सेक्टर सी डेवलप्ड है, इसका अंडरग्राउंड काम मुकम्मल है, रोड नेटवर्क इसमें मुकम्मल है, गेट दोनों गेट से एक्सेस है, गेट वन से भी गेट थ्री से भी एक्सेस है। और रोड का जो लेआउट प्लान होता है ना, जैसे सेक्टर बी और सेक्टर सी का आपको नज़र आ रहा है, ये लेआउट प्लान का मतलब है कि सोसाइटी ने इस प्लान पे कॉम्पैक्शन करके आपका प्लॉट जो है उसको रेडी कर दिया है। सिर्फ ये है कि जहाँ पे अभी सोसाइटी की तरफ से स्टोनिंग, कॉम्पैक्शन और कारपेटिंग का काम होना है, that wouldn't take more than two weeks. मेरा ख्याल है कि सोसाइटी अगर चाहे तो दो हफ्ते के अंदर अंदर इसको पोजेशनेबल कर सकती है। बट सी लेट सी के लेटेस्ट स्टेज पे सोसाइटी इसको कैसे करती है। अगर कोई मेंबर पोजेशन अप्लाई करना चाहता है डेफिनेटली सोसाइटी उन्हें मना नहीं करेगी, उनको फ़ौरन इसको पोजेशनेबल कर दिया जाएगा। राइट now road one की फुटेज देख रहे हैं। रोड वन से जहाँ पे आप गेट नंबर थ्री से एक्सेस रोड थ्री, इसकी विड्थ भी वन एटी फीट है और इसके साथ सर्विस रोड मिला के वन एटी फीट है, जहाँ पे आठ मरला कमर्शियल आने हैं। आगे जाके ये रोड वन ट्वेंटी फीट हो जाता है। और ये जो गेट नंबर थ्री बनना है उसके सामने जो chakri road को वाइड किया गया है वो भी आप देख सकते हैं। और chakri road को वाइड इतना किया गया है कि यहाँ से आपको एक बड़ा गेट की फीलिंग आती है कि सोसाइटी यहाँ पे एक बहुत बड़ा गेट बनाएगी फ्यूचर पे। अब chakri road के ऑपोजिट साइड पे जहाँ पे आपको ब्राउनिंग भी नज़र आ रही है, ये सारी ज़मीन भी स्मार्ट सिटी की है, और जहाँ पे आपको कंस्ट्रक्शन नज़र आ रही है, जहाँ पे आपको प्रॉपरली, अच्छा ये जो सामने कंस्ट्रक्शन है यहाँ पे CSC का कैंप ऑफिस है capital smart city का। इस कैंप ऑफिस में आपको जितने यहाँ पे इंजीनियर्स हैं, लेबर हैं, आर्किटेक्ट्स हैं, जितनी मैनेजमेंट के लोग हैं, मोस्टली अगर साइट पर रहते हैं तो यहीं पे रहते हैं। और इन यहाँ पे प्रॉपर मेस बनी हुई है, पार्क्स बने हुए हैं, प्रॉपर उनकी मस्जिद बनी हुई है, हर चीज़ उनकी बिल्कुल मतलब पूरी लाइफ मिलती है आपको इस कैंप ऑफिस में। बट जाहिर सी बात है वो फैमिलीज़ के लिए लाइफ नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जितने लोग हैं उनकी किसी की फैमिली नहीं रहती, तमाम लोग जो इंडिविजुअलिटी इंडिविजुअल फॉर्म में रहते हैं। तो ये वो कैंप ऑफिस है उस वक्त मुकम्मल आबाद नज़र आता है। तीन चार टाइप के कैंप ऑफिस हैं यहाँ पे, but let's go not go into those detail कि यहाँ पे किस तरह कैंप ऑफिस हैं। अभी राइट now जो फुटेज आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये आप आ गए हैं सेक्टर बी की तरफ, और सेक्टर बी में शुरू के प्लॉट हैं। अगर मैं स्ट्रीट वाइज भी अगर मेंशन कर सकूँ कि शुरू के जो प्लॉट आते हैं वो कौन से आते हैं। सेक्टर बी में जो कनाल के प्लॉट्स आते हैं शुरू में वो street one two three four and lane की बात करें तो lane four and lane five, lane one और लेन टू। यहाँ पे जो है वो शुरू में ये कमर्शियल्स आते हैं, ये रेजिडेंशियल आते हैं वन कनाल के, राइट साइड पे सारे कमर्शियल हैं, चार मरला आठ मरला। याद होगा सोसाइटी ने कमर्शियल जो है लॉन्च किए थे विद possession, इनका possession भी अवेलेबल है। लेफ्ट साइड पे फिर बारह मरला के प्लॉट आते हैं सेक्टर बी के ही, और सेक्टर बी के जो बारह मरला के प्लॉट्स आते हैं उनकी अगर लेन्स की बात करूँ तो lane seven, lane eight, street five six seven और आगे फिर उससे पीछे सात मरला के प्लॉट आ जाते हैं सेक्टर बी में। अभी हम आ गए हैं जी सेक्टर ए में। सेक्टर ए में जो आपको बिल्डिंग नज़र आ रही है ये स्मार्ट स्टेम गर्ल्स कॉलेज है, जिसकी अभी आज के डेट में स्ट्रक्चर ये है कि ज़मीन से बिल्डिंग निकल आई है। कुछ एटलीस्ट ऐसे पॉइंट्स भी हैं जहाँ पे एटलीस्ट चार चार पाँच पाँच फुट की दीवारें खड़ी हो गई हैं, और कुछ ऐसे पॉइंट भी हैं जिन पे अभी काम हो रहा है। और उसके साथ फिर आगे सोसाइटी ने रिजर्व प्लॉट्स रखे हैं नाइन पॉइंट थ्री मरला के जो टाउन हाउसेज के प्लॉट्स होंगे। इससे बिल्कुल बैक साइड पे आपको चहान डैम की प्रीमिसेस नज़र आ रही हैं। अब मैं अक्सर जब वीडियोस बनाता हूँ स्मार्ट सिटी की तो लोग मुझे बहुत ज़्यादा बायस कंसिडर करते हैं स्मार्ट सिटी को लेके। बिलीव मी, बहुत सारे मार्केट में हो सकता है पाँच हज़ार कंपनीज काम कर रही हों, बट जब मैं बात करता हूँ ना डेवलपमेंट पे कि कितनी ज़्यादा डेवलपमेंट हुई है कितने कम टाइम में, क्योंकि आप पाकिस्तान में हमारा रियल एस्टेट का एक कैरियर है, तो रियल एस्टेट में सोसाइटीज़ लॉन्च ज़रूर होती हैं, लेकिन आपको पंद्रह पंद्रह बीस बीस पच्चीस पच्चीस साल ना सिर्फ दो चार सौ एकड़ पाँच सौ एकड़ छः सौ एकड़ डेवलप करती हैं। यहाँ पे इस वक्त तकरीबन forty three thousand two hundred twenty four kanal है जो गूगल पे वेरीफाई होता है। अब इमेजिन करें कि forty three thousand kanal divide by eight कर लें, अराउंड आपका पाँच हज़ार मतलब कितने हज़ार एकड़ निकलता है। अगर मैं एक्चुअल नंबर आपको बताऊँ कि कितने हज़ार एकड़ बनता है, तो forty three thousand two hundred twenty four kanal is equal to divide by eight is equal to पचपन सौ सताईस एकड़ तकरीबन। राउंड ऑफ करें तो पचपन सौ एकड़ ऐसा एरिया है जो स्मार्ट सिटी की मैनेजमेंट डिलीवर कर चुकी है। अब मैं छोटी सी और एग्जांपल देता हूँ। ये सेक्टर एक जो रोड आपको कारपेटेड नज़र आ रहे हैं नाइन पॉइंट थ्री मरला वाले जो प्लॉट्स हैं, क्या ये प्लॉट बेचे गए हैं? तो इसका जवाब है नहीं, ये प्लॉट अभी तक नहीं बेचे गए। क्या स्मार्ट स्टेम गर्ल्स कॉलेज की भी ज़रूरत थी जब साइट पे एक इंडिविजुअल भी नहीं रहता, एक बंदा भी नहीं रहता, तो मेरा ख्याल है इसकी ज़रूरत नहीं थी, लेकिन सोसाइटी उसको प्रायोरिटी भी बना रही है। स्कूल प्रायोरिटी भी रेडी है, मेन जो सूक है जहाँ पे आपको शॉपिंग के लिए चीज़ें मिलेंगी वो रेडी है, अपना हॉस्पिटल फिफ्टी बेड का रेडी है। अच्छा, ये जो अभी फ्रेम में जितनी चीज़ें नज़र आएंगी ना, ये सारी चीज़ें सोसाइटी ने बेची नहीं हुई। लेफ्ट साइड पे सेक्टर ए है, सेक्टर एक पूरे का पूरा जो है सोसाइटी के पास खाली है। मुझे याद पड़ता है शुरू में जब स्मार्ट सिटी स्टार्ट हुआ था तो सेक्टर ए के दरमियान से हम गुजर के आते थे और सेंटर में आके सिल रिवर्स में गाड़ी घुसाते थे और आगे निकलते थे। ये ब्रिज पहले एग्जिस्ट नहीं करता था, ये पहला ब्रिज बना था। इसकी लेंथ थी चार सौ पचास फुट और इसकी विड्थ एक सौ बीस फुट, एक सौ दस फुट सॉरी एक सौ दस फुट वाइड ये ब्रिज था और एक सौ चार सौ पचास फुट लेंथ ही था ब्रिज। ये पहला ब्रिज था जिसका इफ्तिताह हुआ था। और राइट साइड पे जो लेक व्यू कम्युनिटी है, इसमें भी अराउंड तकरीबन कह लें कि चार हज़ार के आसपास प्लॉट्स हैं जो सारे के सारे डेवलप्ड हैं। Underground sewerage, electricity, electrical, optical fibre, आपके स्ट्रीट पोल्स, आपकी हॉर्टिकल्चर, स्ट्रीट्स की कारपेटिंग मुकम्मल है। सेक्टर में भी आपके सामने है कि स्ट्रीट्स ब्लैक टॉप हो चुका है, स्कूल बन रहा है, लेकिन फिर वही बात आ जाती है कि क्या स्मार्ट सिटी में कोई रहता है? तो आंसर इज़ नो। क्या स्मार्ट सिटी में किसी फैमिली को इसकी ज़रूरत है? तो आंसर इज़ नो। क्या स्मार्ट सिटी में किसी भी इंडिविजुअल के लिए ये नेसेसिटी है? तो answer is no. Smart city चूँकि अभी मेंबर्स जिनके for example non develop plot हैं, उनको स्मार्ट सिटी फ़िलहाल बुरा लग सकता है कि यार हमारा प्लॉट नॉन डेवलप है, डेवलप नहीं हो रहा। बट फैक्चुअली ये मैं दिल से कह रहा हूँ बात, फैक्चुअली अगर आप देखें तो स्मार्ट सिटी जितना डिलीवर किया ना, इट्स नॉट कि यार मैं स्मार्ट सिटी का सेल्स पार्टनर हूँ, मैं यहाँ से कमीशन लेता हूँ, ऐसी कोई बात है। I am telling this thing from my heart कि यार ये इनकी फ्यूचरिस्टिक इतनी अप्रोच है कि आप इतना आगे जाके सोच सकते हैं ना कि आप इमेजिन नहीं कर सकते कि अभी देखें स्मार्ट सिटी में छोटी छोटी एग्जांपल काउंट करता हूँ। क्या मैंने पाकिस्तान में कभी कोई ऐसा ब्लॉक देखा था, कोई ऐसी हिस्ट्री में कोई ऐसी चीज़ देखी थी कि जहाँ पर लीनियर पार्क्स जो तकरीबन तीन तीन किलोमीटर के लीनियर पार्क्स बना दें आप। ओवरसीज़ ईस्ट में आप जाएँ, आप ओवरसीज़ ईस्ट में sector A B C D E और राइट साइड पे जो सेक्टर है उसका F J F G H I K, और जे इन सेक्टर के दरमियान में देखिए आपको तकरीबन तीन साढ़े तीन किलोमीटर का लीनियर पार्क मिलता है और हर सेक्टर का डिवाइडर लीनियर पार्क सेपरेट है। लीनियर पार्क की 220 फुट विड्थ है। अगर वहाँ पर सोसाइटी प्लॉट काटती तो मेरे ख्याल में अरबों अरबों रुपए के प्लॉट थे जो लैंड उन्होंने सिर्फ पार्क की फॉर्म में ज़ाया किया है। यहाँ से हम अंदाज़ा लगा लें कि किस तरह का प्रोजेक्ट है। अब एक वाहिद प्रोजेक्ट है जिसके अंदर डैम भी है जो गवर्नमेंट से 99 की लीज पे कंपनी के पास है। एक वाहिद प्रोजेक्ट है जिसको 360 आपको सेरेनिटी भी देखने को मिलती है। मुझे कोई बात एक्सप्रेस करने की ज़रूरत नहीं है, आपको बैकग्राउंड में व्यू नज़र आ रहा है कि ये व्यू कैसा है। अब इस पहाड़ से लेके ऑपोजिट साइड पर जो पहाड़ है इनके दरमियान में सारी ज़मीन स्मार्ट सिटी के पास है, यानी खैर मुरत रेंज के जो पहाड़ हैं, और ये स्मार्ट सिटी एक वैली टाइप व्यू बनाता है। अब ये चीज़ें जो हैं ये आज की डेट में स्मार्ट सिटी में एग्जिस्ट करती हैं, इवन दो स्मार्ट सिटी में अभी रेजिडेंट जो है वो कोई भी नहीं है। जो अभी तीन रेजिडेंट, जो तीन फैमिलीज मूव करने वाली हैं सितंबर में, पोजीशन तो बहुत सारों का ऑफर होगा, but as far as I know people, मुझे तीन लोगों का पता है कि जिनकी फैमिलीज अभी जो है वो यहाँ पे सितंबर में मूव कर जाएंगी। तो आपको ये वीडियो ऑन रिकॉर्ड रख लें कि सेवनटीन जुलाई की, ये सिक्सटीन जुलाई की वीडियो थी, रिकॉर्ड पर रख लें कि फ्यूचर में जाके आपको स्मार्ट सिटी के अंदर कितनी ज़्यादा आबादी मिलेगी और जो स्टैंडर्ड मिलेगा यहाँ पर लिविंग का वो अनमैचेबल होगा इस्लामाबाद रावलपिंडी की किसी भी और सोसाइटी से। शुरू में लोग कहते थे स्मार्ट सिटी महंगा है, believe me it's pennies for pounds के मतलब आपको जो प्रोडक्ट मिल रही है उसकी फ्यूचर वर्थ जो स्टैंड करती है जहाँ पे, वो आज की डेट में आप उसके पेनिस के रेट पे बाय कर रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान के हालात ऐसे हैं। तो ये ओवरऑल जो मैंने आपको पूरा 360 डिग्री में प्राइम वन का ब्लॉक दिखाया है, ये मैंने चीज़ें एक्सप्लेन की हैं, ये सारी की सारी चीज़ें एक्चुअली एग्जिस्ट करती हैं। और इससे बड़ा सबूत क्या होता है स्मार्ट सिटी के डेवलपमेंट का, हाई पेस का, कि अभी एक भी प्लॉट इस ब्लॉक में ऐसा नहीं है जिसका सोसाइटी की तरफ से जो है payment plan मुकम्मल हो गया हो। तमाम के तमाम ब्लॉक्स में payment plan अभी बाकी है, इंस्टॉलमेंट अभी चल रही हैं और तमाम के तमाम ब्लॉक्स जो हैं वो पोजेशनेबल हैं, मासिवाय दो तीन सेक्टर्स को छोड़ के। ये है स्मार्ट सिटी आप लोगों के लिए। So viewers, this was it from today. अगर आपको capital smart city या लाहौर स्मार्ट सिटी में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए हो तो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।